हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं संजय संख्यान और आप देख रहे हैं HP notifications by sankhyan। दोस्तों, 20 दिसंबर को जब से कैबिनेट मीटिंग में छठे वेतन आयोग की सिफारिशों को लागू करने की स्वीकृति माननीय मुख्यमंत्री महोदय की कैबिनेट बैठक ने दे दी है, Himachal Pradesh के कर्मचारियों ने अपने छठे वेतन आयोग की जो भी फिक्सेशन है उसकी गुना भाग करना शुरू कर दिया है। इस गुना भाग में अलग-अलग ओपिनियन अलग-अलग तरफ से लोगों को मिल रही हैं। अभी एक प्रेस, ये जो अखबार में एक कटिंग मेरे पास भी वायरल होके आई है और उसमें मेरे से भी एक अपनी राय ये चाह रहे थे, तो जस्ट इसमें मैं अपना ओवरव्यू जरूर देना चाहूँगा। देखिए, जैसे ही कोई भी वेतन आयोग की सिफारिश को अगर किसी भी सरकार ने इम्प्लीमेंट करना है तो सबसे पहले इसे कैबिनेट में लेके जाना ज़रूरी होता है। फाइनेंस डिपार्टमेंट उसको कैबिनेट में लेके जाता है और वहाँ पे कैबिनेट के अप्रूवल के बाद इसमें आ, फिर लॉ और पर्सनल डिपार्टमेंट की ओपिनियन के लिए भी ये फाइनेंस डिपार्टमेंट अपने एक ड्राफ्ट को भेजता है। ये जो ड्राफ्ट है, ये ड्राफ्ट अठत्तीस पेजेस का एक ड्राफ्ट फाइनेंस डिपार्टमेंट ने बनाया है, जिसे लॉ और पर्सनल डिपार्टमेंट की अप्रूवल के लिए इन्होंने भेज दिया है। इसमें 38 पेजेस में डिफरेंट रूल हैं वन टू से लेकर ट्वेल्व तक, और इसमें रूल सेवन है जिसमें ये बताया गया है कि पे फिक्सेशन कैसे होगी। अब इस रूल सेवन में इन्होंने दो सिनेरियो लिए हैं। एक ऐसे एम्प्लॉइज जिन्होंने एक दस बारह को जो री रिवीजन का बेनिफिट नहीं लिया है, मीन्स जिसका एक दस बारह को ना ग्रेड पे चेंज हुआ है ना स्केल चेंज हुआ है, एक वो कैटेगरी रहेगी एम्प्लॉइज़ की, और एक कैटेगरी वो है जो एक दस बारह को जिन्होंने री रिवीजन का बेनिफिट ले लिया है, मीन्स उनका ग्रेड पे या उनकी सैलरी बढ़ी है उनके लिए। तो जिनकी सैलरी नहीं बढ़ी है उन्हीं के उनके लिए एक सिंपल सा फॉर्मूला है कि इकतीस बारह पंद्रह को जो उनकी बेसिक पे है उसको सिर्फ उन्होंने 2.59 के फैक्टर से मल्टीप्लाई करना है, और जो भी वो फिगर एक आ जाएगा मल्टीप्लाई करके उसको उन्होंने जो फिटमेंट टेबल है उसमें जो उनका ग्रेड पे है पोस्ट का, जो 2009 की पोस्ट के हिसाब से, वो उसके नीचे उसको देख के उस फिगर जो एक बराबर है या जो उससे नेक्स्ट फिगर है वहाँ पे उनकी फिक्सेशन एक एक सोलह को हो जाएगी। अब दूसरी कैटेगरी के एम्प्लॉइज वो हैं जिन्होंने री रिवीजन का बेनिफिट ले लिया है। अब जिन्होंने री रिवीजन का बेनिफिट ले लिया है तो उनके लिए दो ऑप्शनें हैं। एक यह है कि वो एक्चुअल बेसिस पे भी अपनी फिक्सेशन करा लें या नोशनली बेसिस पे करा लें। अगर वो एक्चुअल बेसिस पे फिक्सेशन कराना चाहते हैं तो उनके लिए टू पॉइंट टू फाइव का फैक्टर इकतीस बारह पंद्रह को जो भी उनकी बेसिक पे है वो उसको इकतीस बारह पंद्रह की बेसिक पे को टू पॉइंट टू फाइव से गुना करा के एक एक मल्टीप्लाइंग फैक्टर कर लगा के जो भी एक फिगर आएगा उसको अपने पोस्ट के ग्रेड पे के नीचे देखना है। दूसरा तरीका ये है कि वो ये माने कि एक दस बारह को जो उनका ग्रेड पे अनाउंस हुआ है वो नहीं हुआ है और इकतीस और 2011 से फिक्सेशन अपनी ऐसे करते जाएंगे कि जस्ट तीन परसेंट की इंक्रीमेंट लगाते हुए जो इकतीस इकतीस बारह पंद्रह तक एक फिक्सेशन नोशनली फिक्सेशन करके फिगर आएगा उसको 2.59 से मल्टीप्लाई कर देना। ये कोई कन्फ्यूजन वाला कुछ नहीं है। अगर आप जाना चाहते हैं इस रिलेटेड मैंने डिफरेंट वीडियोस आपके पास बना के HP Notification पे अपलोड कर रखी हैं। अगर आप ज़्यादा डिटेल में जाना चाहते हैं तो उन्हें ज़रूर देख लीजिए। बट आज की डेट में हमारे पास दो ही फैक्टर हैं, 2.59 और 2.25, जो 2.25 एक्चुअल बेसिस पे और 2.5 नोशनली बेसिस पे। अब क्या है इसमें, जैसे ही फिक्सेशन हो जाएगी, इसमें एक नई चीज़ जो ऐड कर रखी है कि एक एक सोलह को, ऐसे भी कुछ Govt Employees हैं जिनकी एक एक सोलह को एनुअल इंक्रीमेंट लगनी है, तो उनके लिए ये ऑप्शन दे रखी है कि या तो पहले वो अपनी इंक्रीमेंट पुरानी फिफ्थ पे कमीशन के हिसाब से इंक्रीमेंट लगा के तब अपनी फिक्सेशन करा लें, या पहले फिक्सेशन करा के फिर इंक्रीमेंट ले लें। ये ऑप्शन Govt Employees को दे रखी है। इसमें जो एक नई चीज़ है कि ये स्पेशली इसमें ड्राफ्ट प्रपोजल में ये बताया गया है कि ACPS का जो इशू था, क्योंकि ACPS की बहुत केसेस इसमें एम्प्लॉइज़ के रहते हैं जिसमें कई एम्प्लॉइज़ की सैलरी बढ़ी है, कम हुई है, तो इसमें क्लियरली बताया, ड्राफ्ट में प्रपोज किया गया है कि ACPS को ख़त्म कर दिया जाएगा और जो भी केस पेंडिंग है वो अब इसमें सेटल नहीं होंगे। इसमें जस्ट अगर सरकार को चाहती है कि ACPS को नए सिरे से लगना है तो उसके लिए अलग सी नोटिफिकेशन फाइनेंस डिपार्टमेंट को करनी पड़ेगी। और तीसरी इसमें जो सबसे अच्छी बात यह है कि इसमें एनुअल इंक्रीमेंट जो तीन परसेंट थी वो ही रहेगी, परंतु उसको गुना भाग करने की जरूरत नहीं है। जो फिटमेंट टेबल में जहां आपकी इकतीस बारह पंद्रह को जो फिक्सेशन है उसके जो निचला वाला जो फिगर है वर्टिकली डाउनवर्ड, वो ही एनुअल इंक्रीमेंट लगती चली जाएगी। नेक्स्ट जो इसमें, इसमें एक चीज़ ये जरूर बताई गई है कि अगर रूल नाइन में कि अगर किसी Govt Employees को इस पे रिवीजन की वजह से, फिक्सेशन की वजह से अगर जूनियर ज़्यादा सैलरी बन जाती है और जो उसका सीनियर था उसकी कम हो जाती है, तो इसमें स्टेप अप दिया जाएगा। स्टेप अप का मतलब ये है कि एटलीस्ट उतनी सैलरी सीनियर की कर दी जाएगी जितनी उसकी जूनियर ले रहा है। तो ये भी एक स्टेप अप की अच्छी ऑप्शन है, क्योंकि इसमें भी कई Govt Employees को नहीं तो जूनियर और सीनियर में एक फ़र्क नहीं बन पाना था, तो ये भी अच्छी बात है। इसी तरह और मैं आपको अपडेट करता रहूँगा। और ग्रेड पे इसमें अच्छा एक बात ये ज़रूर है कि इसमें ग्रेड पे अब ख़त्म कर दिया है, अब ग्रेड पे नहीं है। 4-9-14 को भी इसमें ख़त्म करने की सिफारिश की गई है ड्राफ्ट प्रपोजल में। इसी तरह की मैं वीडियो आपको अपलोड करता रहूँगा। एक दो दिन में नोटिफिकेशन होने वाली है। जैसे ही नोटिफिकेशन आएगी सबसे पहले मैं कोशिश करूँगा कि पोस्ट वाइज जो जिस जिस पोस्ट की जो कॉमन कैटेगरी के हैं, क्लर्क है, मिनिस्ट्रियल स्टाफ है, टीजीटी, पीजीटी, लेक्चरर, पटवारी, सेक्रेटरी, ये इनकी मैं अलग अलग आपकी यहाँ पे कैलकुलेशन करके आपको एक फॉर्मेट भी दूंगा, जिस फॉर्मेट पे कैलकुलेशन करनी है। एक कोशिश करूंगा कि मैं फार्मूला भी एक्सेल सीट में दूं ताकि आप अपनी अपनी कैलकुलेशन उस पर कर सकें। अगर आप इसी तरह की वीडियो देखना चाहते हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर करें। बेल आइकन को क्लिक करके ऑल की क्लिक ऑल की ऑप्शन पे क्लिक जरूर करें ताकि मेरी नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचते रहे। इन्हीं शब्दों के साथ keep watching HP notification by sankhyan. जय हिंद, जय हिमाचल।